अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि घर में रहते हुए ही आप अपने दांतों को अच्छे तरीके से कैसे साफ़ कर सकते हैं और साथ साथ आपको बताएंगे वो मिस्टेक्स, वो कॉमन गलतियां जो कि ब्रश करने के दौरान आमतौर पर लोग करते हैं और बताएंगे ऐसी टेक्निक्स जिन पर अमल करते हुए आप अपने दांतों को बिल्कुल साफ़ सुथरा कर सकते हैं कि मुस्तकबिल में दांतों के मुख्तलिफ इशू या दांतों की बीमारियों से बचा जा सके। तो आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर पुश कर लीजिए ताकि आप जानें हर किस्म की बीमारियों का इलाज और रख सकें अपना और अपने प्यारों की सेहत का बहुत सारा ख्याल। danton ki safai में जो सबसे अहम चीज़ है वो dental floss है। लिहाजा बहुत सारे लोग toothpaste तो करते हैं, toothbrush का इस्तेमाल तो करते हैं, मगर फ्लॉसिंग से वाकिफ़ नहीं है। फ्लॉसिंग वो अमल है कि जिसमें जहाँ पर हमारा toothbrush नहीं पहुँच सकता उन हिस्सों से भी दांतों को साफ़ कर देती है। आमतौर पर जो ट्रेडिशनल वो धागे की floss इस्तेमाल की जाती है। धागे की floss से दांतों के दरमियानी हिस्से, दांतों के पिछले हिस्सों को अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया जाता है कि वो खाना जो कि दांतों की सरफेस के साथ चिपकने के बाद मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों और स्पेशली कैविटीज़ काज करता है उसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया जाए। floss मुख्तलिफ़ किस्मों की होती है। ट्रेडिशनली थ्रेड वाली floss इस्तेमाल होती है। अब तो वाटर फ्लॉसर और इलेक्ट्रॉनिक फ्लॉसर भी आ चुके हैं। अगर आपको मुश्किल होती है कि आप बड़ा सारा मुंह खोल के उंगली के साथ थ्रेड दांतों के पीछे तक या आखिर तक floss नहीं कर सकते, तो नॉर्मली जैसे इलेक्ट्रॉनिक toothbrush इस्तेमाल किए जाते हैं इसी तरह से आप वाटर फ्लॉसर को भी अपने दांतों पे सिर्फ फेरेंगे तो आपके दांत बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। मार्केट में मुख्तलिफ ब्रांड नेम से वाटर फ्लॉसर अवेलेबल होते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे brushing की वो वाली गलतियाँ जिसकी वजह से आप अपने दांतों को प्रॉपर साफ़ नहीं कर सकते, जिसमें सबसे पहली है कि अक्सर देखा गया है कि लोग सिर्फ सामने वाले हिस्सों पे ब्रश करते हैं जबकि दांतों की साइडें और दांतों की पिछली सतह वो सारा हिस्सा छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से दांतों के सामने वाले हिस्से तो बाज़ार साफ नज़र आते हैं मगर कैविटीज़ दांतों के दरमियान, दांतों की साइडों पे और पिछले हिस्सों में डेवलप होना शुरू हो जाती है। आप जब भी ब्रश करें तो ना सिर्फ सामने वाले हिस्सों पे बल्कि पिछले और साइडों पे भी अच्छे तरीके से ब्रश करें ताकि आपके दांत मुकम्मल क्लीन हो और कैविटीज़ और दूसरे मसाइल से बचा जा सके। दूसरी कॉमन गलती जो लोग करते हैं वो है कि जल्दी जल्दी में brushing की जाती है। लोगों के पास वक्त नहीं होता। हम आमतौर पर अपने ऑफिस जाने के लिए, स्कूल जाने के लिए या अपने काम पर जाने के लिए लेट हो रहे होते हैं, लिहाजा हम एक फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए जल्दी जल्दी से ब्रश करते हैं। बल्कि कुछ लोग तो इतनी तेज़ी से ब्रश करते हैं कि वो प्रॉपर पेस्ट को भी अपने मुंह से रिंस के साथ नहीं निकाल पाते, जो कि फिर मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का सबब होता है और दांतों की सफाई भी प्रॉपरली नहीं हो पाती।
तीसरी गलती जो देखने में आती है वो ये कि कुछ लोग दांतों को बहुत सख्ती के साथ रगड़ते हैं, वो हार्ड किस्म का ब्रश इस्तेमाल करते हैं और दांतों को बहुत ज़्यादा रगड़ते हैं। उनका ये ख्याल होता है कि दांतों को जितना ज़्यादा रगड़ा जाएगा दांत उतने ही अच्छे तरीके से साफ़ होंगे, जो कि बिल्कुल गलत ख्याल। हमेशा नरम tooth brush इस्तेमाल करें और दांतों को नरमी के साथ आप ब्रश करें, क्योंकि दांतों को जितना ज़्यादा रगड़ेंगे दांतों की सरफेस पे जो एनामल है वो डैमेज हो जाएगा और दांतों में गर्म या ठंडा लगने वाले मसाइल डेवलप हो सकते हैं। और एक और कॉमन गलती जो देखने में आती है कि लोग अपने गम्स के साथ मसूड़ों के करीब brushing नहीं करते, बल्कि उससे ऊपर ऊपर brushing करते हैं, जिसकी वजह से खाना मसूड़ों के बिल्कुल पास पास जमा रह जाता है। यही वजह है कि येलोनेस मसूड़ों के पास पास नज़र आती है और यहाँ पर भी कैविटीज़ बनने का अमल स्टार्ट हो जाता है। लिहाजा जब भी ब्रश करें तो अच्छे तरीके से पूरा वक्त देते हुए ब्रश करें और अपने मुंह को अच्छे तरीके से साफ़ करें। और इसके साथ आपको बता रहे हैं कि जब भी आप नमाज़ पढ़ें तो हर वज़ू के साथ आप मसवाक का इस्तेमाल करें, जो कि न सिर्फ आपके दांतों को बेहतरीन हालत में रखेगा, आपके दांतों की सफ़ेदी का सबब बनेगा, बल्कि उसके साथ साथ आपकी नमाज का सवाब भी कहीं गुना बढ़ जाएगा। इन सारी चीज़ों के साथ साथ आप प्रॉपरली एक्सरसाइज करें, अपनी नींद पूरी करें, अपने जिस्म में पानी की कमी ना होने दें, स्ट्रेस से बचें, पाँच वक्त की नमाज़ अदा करें, कुरान हकीम की तिलावत, तर्जुमा और कुरान फहमी को अपना मामूल बना लें, अल्लाह ताला से ढेरों दुआएं करें, इंसानियत की खिदमत में लग जाए तो आप देखेंगे कि जल्द ही आप एक सेहतमंद और खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि आपको और आपके प्यारों को हमेशा सलामत और सेहतमंद रखे। आमीन।